हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं अभिमन्यु सर का मैनेजर। दोस्तों, आईपीएल खत्म हो चुका है। वी होप कि हमारे दिए हुए जितने भी प्रेडिक्शंस थे इन सबसे आपकी काफी ज्यादा हेल्प हुई है। और अब हमारा जो फोकस रहने वाला है वो रहेगा इंटरनेशनल टी ट्वेंटी मैचेस की सीरीज पर, जैसे कि इस वक्त वेस्ट इंडीज और साउथ अफ्रीका के बीच जो सीरीज चल रही है, इसके साथ ही PAKISTAN और इंग्लैंड के बीच जो सीरीज चल रही है। दोस्तों, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के पहले ऐसी कई सारी सीरीज खेली जानी है जिनकी सारी एनालिसिस और प्रेडिक्शन हम आपको इस चैनल पर देने वाले हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा प्लीज। और आज हम बात करने वाले हैं इंग्लैंड और PAKISTAN के होने वाले तीसरे मुकाबले के बारे में। इससे पहले दोस्तों, पहला मैच बारिश में धुल चुका है और दूसरा मैच इंग्लैंड ने तेईस रनों से जीतकर इस सीरीज में एक शून्य की बढ़त हासिल कर ली है। अब देखना होगा कि तीसरे मैच में PAKISTAN क्या कमबैक करने वाला है, क्योंकि अगर ये मैच PAKISTAN हार जाता है तो निश्चित रूप से सीरीज हार जाएगा। तो चलिए, कौन जीतेगा ये मैच, इसके पहले एक बार नजर डाल लेते हैं पिछले आंकड़ों पर। तो head-to-head मैचेस में अभी तक दोनों ही टीम्स ने तीस मैच खेले हैं, जिसमें से बीस जीते हैं इंग्लैंड ने और नौ मैच जीते हैं PAKISTAN ने। अगर दोनों टीम्स के पिछले तीन खेले गए मैचेस की बात करें तो तीनों के तीनों मैच इंग्लैंड ने जीते हैं। PAKISTAN पिछले तीनों मैच इंग्लैंड से हार चुका है। तो ये तीसरा जो मैच खेला जाना है ये खेला जाएगा सोफिया गार्डन्स स्टेडियम अट्ठाईस मई को रात ग्यारह बजे ये मुकाबला होगा। दोस्तों, इस ग्राउंड की Pitch Report की अगर हम बात करें तो काफी कुछ सरप्राइजिंग आपको देखने को मिलेगा। इंग्लैंड ने यहां पर नौ मैच खेले हैं जिनमें से सात मैच जीते हैं। वहीं अगर हम PAKISTAN की बात करें तो तीन मैच अब तक PAKISTAN ने इस ग्राउंड पर खेले हैं और तीनों के तीनों मैच हारे हैं। बारिश की बात करें तो चालीस परसेंट बारिश की संभावना यहां पर रहने वाली है। एक सौ सत्तर रन इस ग्राउंड का एवरेज स्कोर है, यानी एक तरीके से इसे बैटिंग पिच कहा जा सकता है। अब एक नजर डाल लेते हैं दोनों ही टीम्स के खिलाड़ियों पर। तो पहले बात करते हैं इंग्लैंड की बैटिंग की। तो दोस्तों, हमने देखा पिछले मैच में बटलर ने इक्यावन बॉल पर चौरासी रन की ताबड़तोड़ पारी खेली। वहीं विल जैक्स, जिन्होंने पिछले मैच में तेईस बॉल पर सैंतीस रन का कंट्रीब्यूशन दिया। इसके अलावा जॉनी बेयरस्टो, तो ये तीनों के तीनों बल्लेबाज अच्छे खासे फॉर्म में हैं। वैसे टीम में कई सारे स्टार्स हैं, लेकिन मैंने जिनका जिक्र किया वो पिछले मैच की इनिंग के बेस पर किया है। वहीं बॉलिंग की अगर हम बात करें तो रीस टॉपली, जिन्होंने तीन विकेट लिए, हालांकि काफी महंगे साबित हुए थे। वहीं अगर हम देखें मोइन अली, तो छब्बीस रन देकर दो विकेट्स लिए। जोफ्रा आर्चर ने भी अट्ठाईस रन देकर दो विकेट लिए। एक हिसाब से अच्छी गेंदबाजी की, PAKISTAN को ऑल आउट किया और इससे बेटर परफॉर्मेंस अगले मैच में इनको देना पड़ेगा। चलिए अब बात करते हैं PAKISTAN की टीम की। तो as I always say, T twenty format के हिसाब से टीम में काफी सारी कमियां हैं। इनमें से किसी न किसी बैट्समैन को बटलर जैसी इनिंग खेलनी ही पड़ेगी, जिसका स्ट्राइक रेट भी ज्यादा हो और रनों का कंट्रीब्यूशन भी बहुत ज्यादा हो।
पिछले मैच में हमने देखा फखर जमान ने 45 रन बनाए 21 बॉल पर, काफी अच्छी पारी कही जा सकती है। लेकिन बाबर आजम 32 रन जरूर बनाए, लेकिन थोड़ी फास्ट इनिंग की एक्सपेक्टेशन हम इनसे रख सकते हैं। रिजवान शून्य पर आउट होकर चले गए और इफ्तिखार अहमद ने 23 रन की एक छोटी सी इंपैक्टफुल इनिंग खेली। वहीं अगर बॉलिंग डिपार्टमेंट की बात की जाए तो शाहीन शाह अफरीदी तीन विकेट जरूर लिए, लेकिन बहुत महंगे साबित हुए थे। लेकिन मैं तारीफ करना चाहूंगा इमाद वसीम, जिन्होंने चार ओवर में सिर्फ 19 रन देकर दो विकेट्स लिए, बहुत अच्छी गेंदबाजी की। हैरिस राउफ ने भी दो विकेट लिए 34 रन देकर, थोड़े से महंगे, लेकिन हाँ इस मैच में हम उम्मीद कर सकते हैं कि ये और भी बेटर परफॉर्म करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, इस पूरी एनालिसिस के बाद और सभी आंकड़े देखने के बाद अब हम चलते हैं हमारे वर्डिक्ट की तरफ। तो according to me and according to my work, अगर PAKISTAN पहले बैटिंग पे आता है तो ये मैच PAKISTAN जीतेगा, और अगर इंग्लैंड बैटिंग पर आता है तो मैं अपनी टीम टॉस के बाद टेलीग्राम पर अपडेट करूंगा। उसका अपडेट यहाँ यूट्यूब पर आपको नहीं दे सकता, क्योंकि देखना होता है कि पिच का नेचर कैसा है। दोस्तों, हमारे टेलीग्राम ग्रुप की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, तो जल्दी से वहां से हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करें और हाँ, मैच के दौरान लगातार उस ग्रुप पर एक्टिव बने रहें। चलिए मिलते हैं आपसे मैच में, तब तक के लिए tata, bye bye, take care.